ना उबालने की झंझट, ना घिसने की परेशानी। आज हम बनाएंगे बिल्कुल नए तरीके से और झटपट से आंवले जैम की रेसिपी। इसे आप बनाकर फ्रेंड्स महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं और इस तरह से यूँ ब्रेड पर लगाकर आप इसे अपने बच्चों को लंच में दे सकते हैं और आप भी इसे शौक़ से खा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। आंवले के फ़ायदे तो आप बखूबी जानते ही होंगे। इसमें भरपूर मात्रा में आयरन होती है, विटामिन सी और विटामिन ए होते हैं जो हमारे आँखों, स्किन्स और बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। हाय फ्रेंड्स, welcome back. आपका अपने चैनल food incharge में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं यास्मीन और आज मैं आप लोगों के लिए आंवले की रेसिपी लेकर के आई हूं। तो चलिए चलते हैं, बनाते हैं आंवले का टेस्टी सा जैम। तो इसके लिए मैंने आंवलों को इस तरह से कट करके ले लिया है और ये हमने लिया है एक बाउल। बाउल में हम डालेंगे चूना। चूना के अपने बहुत सारे गुण होते हैं फ्रेंड्स। जिन लोगों को कैल्शियम की कमी होती है, आजकल बहुत से लोगों को ये शिकायत होती है कि कैल्शियम की कमी हो गई है और उन्हें बड़े बड़े गोलियां खानी पड़ती है कैल्शियम के लिए। तो अब इससे हो जाइए आप बिल्कुल बेफिक्र और इस तरह से आप आंवले का जैम बनाएं और भरपूर मात्रा में पूरी कैल्शियम प्राप्त करें। तो ये देखिए मैंने चूने के पानी में आंवले को अच्छी तरह से डिप कर दिया है और इसे अब हम आधे घंटे के लिए यूं ही छोड़ देंगे। चूने की वजह से आंवले की जो कड़वाहट है फ्रेंड्स वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी और जो हमारे आंवले वो बिल्कुल बिना कड़वे हुए फ्रेश निकलेंगे फ्रेंड्स। और इससे जो कैल्शियम है वो भी हमें भरपूर मात्रा में मिलेगी। तो अब हम इसे ढक देते हैं और आधे घंटे के लिए हम इसके छोड़ देते हैं और इसके बाद हम आधे घंटे बाद हम इसे देख रहे हैं तो ये कुछ इस तरह का हमें मिला है। तो आप इस तरह से amla jam बनाएं फ्रेंड्स, बिना झंझट, बिना परेशानी और सालों तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये देखिए मैंने मिक्सर ग्राइंडर जार में डालकर सारे आंवलों को हमें अच्छी तरह से पीस लेना है और इसका बिल्कुल बारीक सा पेस्ट बनाना है हमें। इसमें बिल्कुल भी चंक्स नहीं रहने चाहिए। तो ये देखिए हमने इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है, फिर भी ये कितना अच्छा बारीक। हमें बिल्कुल इसी तरह का पेस्ट चाहिए, हमें इसमें कोई चंक्स नहीं चाहिए। तो चलिए हम बनाते हैं जैम। जैम बनाने के लिए हमने गैस के ऊपर कढ़ाई रख ली है और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच ऑलिव ऑयल। जैतून का तेल हमने इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स। जैतून का तेल हमारे जैम की गुणवत्ता को और भी ज़्यादा बढ़ा देगा क्योंकि हमने इसमें चूना भी इस्तेमाल किया है। तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हेल्दी और टेस्टी हो जाता है। तो आप इस तरह से जैम बनाएं, बिल्कुल परफेक्ट और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी। तो ये देखिए मैंने 250 ग्राम आंवला लिया था फ्रेंड्स और इसमें हमने 100 ग्राम गुड़ और 150 ग्राम हमने चीनी का इस्तेमाल किया है। ये बिल्कुल नेचुरल तरीका है जैम बनाने का और हमने इसमें कोई कलर वगैरह इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि हमें इसे बिल्कुल सेफ़ भी रखना है और पौष्टिक भी रखना है फ्रेंड्स, क्योंकि हम इसे बच्चों को देते हैं खाने के लिए। तो ये देखिए अब हम इसे थोड़ा सा चला लिए और इसको हम ढक करके दो मिनट के लिए यूं ही पकाएंगे ताकि चीनी और गुड़ जो है वो अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। तो ये देखिए मैं दो मिनट के बाद इसे देख रही हूँ तो ये कुछ इस तरह का हो चुका है और आप देखिए चीनी और जो गुड़ है वो अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है। तो हम इसे थोड़ा सा चला लेते हैं और हमें इसे बिल्कुल स्लो आंच पे ही पकाना है। फ्लेम को बिल्कुल भी हम तेज़ नहीं करेंगे। ये स्लो मीडियम आंच पे अगर पकेगी तो इसमें अच्छा सा शाइनिंग भी आएगा और ये बहुत अच्छी तरह से पकेगी। तो ये देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो रहा है। तो इसी तरह से हमें इसे स्लो आंच पे पकाना है। टेस्ट के लिए हमने इसमें थोड़ा सा काला नमक का इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स, और इसे भी हम अच्छी तरह से चला लेते हैं। काला नमक आप जैम में डालें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाता है। तो ये देखिए हमारा जैम जो है वो बनकर हो चुका है तैयार। इसमें कितना अच्छा कलर आया है, बिल्कुल नेचुरल कलर, हमने इसमें किसी कलर का इस्तेमाल नहीं किया है। तो अब हम इसे सर्व कर ले रहे हैं फ्रेंड्स। आप इसी तरह से जैम बनाएं और इसे ठंडा करके आप स्टोर करके रख सकते हैं और काफ़ी दिनों तक आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें मेरे वीडियोज़ को और इन्जॉय करें आप इस तरह से जैम। Take care friends.